हेलो और वेलकाम स्वाइके शागतम जानिये आसके आमरा प्रोनाउन पार्सनाल प्रोनाउन शुरु कर सी आगेर क्लास है आमरा प्रोनाउन की शेटा जेने शिलाम प्रोनाउन टा की शेटाई एक्टु बोले दी प्रणाउन हच्छे, जे नाउनेर परिपट्ते येटा अम्रा ब्यवहर करिया, शेटाहे नाउन तो आपनारा द्याखे ने खाने, I, un, you, he, she and me अम्रा परिपट्ते, किमबा कनो गोश्ठी वा अनेग्लो मानुस्यर परिबट्टि जो इगले उसकरा हाई सही गवला हाई प्रोनावन तो प्रोनावनेर क्लास आगे कुरे ची अमरा एक्टा एबां अमरा प्रोनावनेर क्लास टा जहेतू खोवी ब्रीहुत तर आम्रा सेकेंड चैप्टरे आशके पार्सुनाल प्रोनावन करासे इस्टे कोर्छी एबंग पार्सुनाल प्रोनावन टा एक टा बड़ चैप्टर तो आम्रा खुबी संखेफे एटार आलसुना कोर्बो आमाँदर प्रिभियास भीडियो ते इंगलीशेव देव आशे एटा आपनारा इंगलीश के एक टू इंगलीशेर मिक्सआप करे दिलेव शम्पुन्न इंगलीशे देवा आशे ताहले बुस्ते शुबी दा है आण बैद से फजिन्गे सी。 आप आशोंगा। आखना अमरा देखिए आशके परसुनाल प्रोनाँण की प्रोनाँण। परसुनाल प्रोनाँण टात्षुे प्रोनाँण। भित diversity प्रोनाँण। नाशकर से अ मिली देखुने अुट講 प्रोनाँण। तो पर्स्नवल प्रोनाउन ए र मोद्द आवार 4 राख मा आफे। तो यहां थे कि सब्सक्च तो सब्सक्च थे कमिए अबजिखाने शेंटेंचे उबजिंभ्प्च कोछा है। रिफ्लेक्सिव मने अपनाके रिफ्लेक्ट कर से जाए गिलो, खुभी आपनी डेफिनेशन थेकेई, आपनी बुस्ते भासे नेटा की, किन्तो आसकेर भीशाइटा मेनली कोथा है आमरा मिस्टेक कोरी, शेए गिलो एक टुखानी तुले धराजन नाई, आसके पार्सुनाल 关 चापनी अदो नाउन ४ूछिट भी आपने घर सेकेर सेटा होजे घर सब्लशा अलसना कर भाहा नुर्णम क्यों अ च्छिया चलबाचेक्ट डाउन , मिस्टेशन चलबर्णाउन जे नावन गोलो थाके सब्जेक्ट जाए गए, शेई जाए गए, अमरा ही, शी, अथबात आदेर अन्नकिसु बैभार करा, छेटाई होच्छे सब्जेक्ट प्रोनाउन, जामन, ली केम बैक फ्राम स्कूल, ली वें टू बेड, ली हैड हीज डिनर, तो आमरा इभावे ली सिक्ट ली कर्सी, अमरा ली जाद नाव बले, वे शाबजेक्ट प्रोनाउन एक त दियेदी, ता हले म सिनके में, ली अबावे ली केम बैक फ्राम स्कूल, ली ग vidéos्डिध मत बलेश डियेदी , ली शेद सेटनाई हमन, ली प्रोनावे हीज दू डिन आओर, ली ठू बले वी सब्जेक्ट प्रोनाव एखाने देवासे में आ, वी, यू, नहीं, शी, इट, दे एक गोलो हसे सब्जेक्ट प्रोनाव तो अनेक्षमाई आम रहा भूल कोई कोई अधक शेटा एक तुलेधु लेधोरी आमरे शेटा होचे जे एक कहने देखाने ली एंड मी ओएंड टो इसकूल तो subject जाएगाई आमरा Lee and me बोलते पारी ना कारण एटा तो me इटा थोच्छे object ताहले एखाने हवे Lee and I क्याल करवें subject जाएगाई सब्समाई subject दीबें Lee and I went to shop एटाई हवे राइट आबार बला जाए आपनी जदी बोलते चान ताहले बोलते पार बें जए I and Lee went to shop किन्तु एखाने English language टाखोब स्मूथ एबां खोब पोलाइट बोले आमरा अपर के प्रायरिटी दी बेशी एजन एखाने एटा बोलने बेशी भालो हवे जए Lee and I went to shop एटाई एटा देखिये एक्टु एबार एटा देखिये एक्टु अबजेक्ट प्राउन इस उस्ट इन दा प्लेस अबजेक्ट तो आमरा तो जानी इए अबजेक्ट की एटा देखन मी, आस, यू, हिम, हर, इट, देम एग लए हच्छे अबजेक्ट एबां I saw him yesterday तो हीम एखाने हवे अबजेक्ट He came to me yesterday और ही saw them in the school देम हवे अबजेक्ट एबजेक्ट इन दा प्लेस अबजेक्टे जे गुलो बशे शे गुलोई बला होच्छे अबजेक्टिब प्रोनाउन तो एखाने देखें अबजेक्ट प्रोनाउन टा की होच्छे अबजेक्ट प्रोनाउन होच्छे किसु समोर्षा होच्छे शेटा आमरा बोले फिली जेखाने मिस्टेक होई नर्माली I did it for he आमीजदी आबार I टा होच्छे subject आर एखाने हीम टा होच्छे अबजेक्ट आमीजदी बोली I did it for he ता हले हाबे रोंग एखाने राइट होच्छे हाबे I did it for him अबजेक्ट जाएगाई अबजेक्ट आजबे एभाबे आमरा रोंग ना करे something we have in possession or someone has got in possession छेटाई हाच्छे पोच्छे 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 जामन इस इस हाउज इस बेलोंग तो आस आएखाने हाउस्ट आमादर एटाए पोच्छे आमादर आमादर एटा धरेनित हापे पोचेशिव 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 की keyword थाके, my, mine, our, ours, your, yours, एक गोलो singular form, एक गोलो plural form, his, his, her, hers, it, its, their, theirs, एक गोलो सब गोलोई positive pronoun पोजिशन हिशाबे use करा जेते पारे, बाद जाये नर्माली, तो आमरा इबाद देखे, reflexive pronoun, reflexive pronoun टा की, reflexive pronoun होच्छे, जे pronoun टा, when the subject and the object are the same person, subject रो जे पार्शन होच्छे, object रो शेई पार्शन होच्छे, एबुंग शेई कथा टाके, reflect कुरे, reflect back to the subject होच्छे, शेटाय होच्छे, reflexive pronoun, for example, I saw myself in the mirror, so mirror रे काके देखे सिलाम, आमी, आमी देखे सिलाम, आमी जो दिया आर्गजन के बोली, ली, you must be careful with the knife, you can cut yourself, so एखने, आमी लीके होच्छे, आबर, he may have cut himself with the knife, एटाय, रिफर कोर सी, आबर, लीके ही, so both the subject and the object in the same person, it reflects to the same person, तो होले, एश तोखनी होच्छे, एटाय, reflexive pronoun, तो reflexive pronoun गोलो की की आसे, myself, yourself, herself, itself, ourself, yourself, themselves, तो आमी एक्टा भी साखने तुले धोत्ते साथ ची, जे reflexive pronoun ने आमरा कोन मिस्टेक्टार नार्माली कूरे थाकी, ourselves, yourself, themselves, एई तीन्टा ते आमरा अनेक्षुमाई एपोस्ट्रोफी बशाये दी, एई एपोस्ट्रोफी बशानर कारोने अनेक्षुमाई मिस्टेक्ट वने के ठीक ना जेनेव बशिये फैले जे एखेने एपोस्ट्रोफी हवे, तो आमरा जदी आसके थे के एपोस्ट्रोफी हवे ना, एठा जास्ट एश्ट देवा हच्छे, एश्टा है थाकवे, ताहले आमरा एटा के शटिक भवे शीकलाम, कोख्खोनो एखाने एपोस्ट्रोफी हवे ना, ताहले एटा रग होए गालो, और रिफ्लेक्सिबेर जे वर्ड गुलो थाके, यह गुलो इशुदू इंग्लिश यह वर्ड अचे, the whole English has this, only this few words for the reflexive pronoun, that is, myself, yourself, herself, itself, ourselves, yourself, themselves, अपनार जदे एक्टु ख्याल करेंड माथा है राखेना इगुलो, ता हले आमार मने है जा आपना देर आर कोखनो एटा भूल reflexive, they had to cook for themselves, ता हले एखाने जो दी, themselves भेर जाए गाई, एक्टा अपोस्टोफी बशिया दी, ता हले एटा राउं होए गालो, completely, एखाने कोखने अपोस्टोफी हवे ना, आर एटा हवे कि, when the subject and the object, the same person reflects back to the subject, ता हले आज कामरा पार्सनल प्रोनाउने की शिकलाम, subject pronoun, object pronoun, possessive pronoun and reflexive pronoun. subject pronoun हुचे यसे for the place of subject, जाहि गलो, हजय देक्ते बच्छे Godshini, object pronoun used for the place of object, कुछनो उल्टावर्टा कर अजा बना, subject जाई गाई subject थागब, object जाई गाई subject थागब, object जाई गाई object थागब possessive pronoun is the whatever you have in the in your position or someone else position this house is ours that's a possessive pronoun a reflexive pronoun is a pronoun is referred to the same subject and same object